पुत्र प्रदेश के बलिया में केन सरकार के नौ वर्ष पूरे होने पर कारिक्रम का आयोजन किया गया। कारिक्रम के तहट बीजेपी अल्प संख्यक मोचा के अध्यक्ष जमाल सिद्धीकी ने प्रेस कॉन्फरेंस की। इस दोरान उन्होंने सरकार की योजनाव कारियों उपलब्धियों को साजा किया। कारिक्रम में यूपी के आयूश राजमंत्री दिया शंकर दयालू और बलिया के बीजेपी सांसद बिरेन सिंग मस्द भी मौजूद रहे। इस दोरान बीजेपी गयल्ब संख्यक मोचा के अध्यक्ष जमाल सिद्धीकी ने कहा कि बीजेपी के महासंपर्ग अभियान के तहट जनता को बीजेपी सरकार के नोवर्ष के कारकाल में हुए कारियों की जानकारी दी जा रही है। उन्होंने कहा कि बीजेपी सरकार मुस्लिम समाच के विकास के लिए लगतार काम कर रही। मुस्लिम समाच का विकास ना होने के लिए कॉंग्रेस समेट अन्वे पक्षिदल जिम्मेदार हैं जबकि बीजेपी लगतार मुस्लिमों के विकास में जुटी हुई है। उन्होंने आगे कहा कि बीजेपी सरकार के कारेकार में तमाम जनकन्यान कारी योजनाय लागू की गई जिनका लाब जनता को लगतार मिल रहा। इस मौके पर मौझूद बल्यास सांसर ने राहुल गानी पर जम कर निशाना भी साथा। भाने पर जड़र मंतरजी ने तो गरीप कर नञकार इनकाल मुस्थ की बात हो। के दिए भी क्या अना यहारे के ईयसे और हम और हम कर रहे सर्धी स्धि. की चारियों को बता रहे और उन से सवबाद कर रहे कि आखर और हम क्या काम कर शोंको है। परिबारवारदे को भर इस प्रिवारद Łशति लाजिती, जहां परिवार ही, परिवार का मुप्या ही लाजीती मैं मुखबत पर बैटा का, और जो बालब कर सकता है अपने प्रिवारों को जो गरीब परिवार है उनको को बदद कर सकता है इसका जो राजसा खोला है प्धार्पे जी आजि ने, इसके पष्रा करें, और भूख रूप से जो प्रिधारमंदरी के आरकान में जिरो टॉलर्स, जाहे मानिया जी वानिय जिर इसकार हो, ज़हाँ ज़ए जिरो टॉलर्स है, जहाँ पर किसी को बक्षा नहीं जारहा है, ज यह अगर बात की जा है एक कहा है कि मुसलिन लिग राठी है क्या कहें गए बात को कुएom अ इसलिए विदेश में जाने के बाद ही मिलता है और सब्सक्राइब कर दिया है इतना कम्जोर कर दिया है कि देश में भार्ती लोक्तंति पर भी विद्वक्ष का नहीं होने का इसलिए प्रदान मंत्री देश की जंता बनाती है मोदी जी की बलिया से आमित कुमार की रिपोर्ट कि बलिया से आमित कुमार की रिपोर्ट